Welcome to chemistry class by Lalit Kumar Mishra. तो देखिए आप लोग, यहाँ पर हम लोग Thermodynamics कर रहे थे। Thermodynamics के आज का जो टॉपिक है वर्क, जिसको हम कुछ पिछले वीडियो में भी कर चुके हैं, Internal Energy और Enthalpy, इनके बारे में हमें करना है यहाँ पर। तो सबसे पहले वर्क के बारे में हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ रहेगा। वर्क के बारे में जो थोड़ा सा बच गया है उसको हम यहाँ पर देख रहे हैं। वर्क का हमने फॉर्मूला किया था minus P external into delta V. अब P external into delta V यहाँ पर माइनस लगा है, क्या वर्क हमारा नेगेटिव होगा? तो नहीं, वर्क पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है, कंडीशनली डिपेंड करेगा। तो यदि हमारा वर्क ऑन सिस्टम है, जिसको हम डब्ल्यू ऑन से दिखाते हैं, this is work on system, और यदि हमने सिस्टम पर वर्क किया है तो हमने एग्जाम्पल लिया था गैस का, मैकेनिकल वर्क हम लोग देख रहे थे। मैकेनिकल वर्क आपका प्रेशर वॉल्यूम वर्क होता है, हम तो प्रेशर वॉल्यूम, प्रेशर वॉल्यूम वर्क ले रहे हैं, ये हमारा एक तरह से क्या है, मैकेनिकल वर्क है। तो वर्क ऑन सिस्टम हमारा पॉजिटिव आ जाएगा। कैसे पॉजिटिव आ जाएगा? Because यहाँ पर L two is less than L one, तो L two minus L one which is negative, therefore V two is less than V one and V two minus V one is negative, thus delta V will be negative. यदि आपका डेल्टा वी नेगेटिव है तो यदि हमने यहाँ पर वर्क ऑन निकाला P external into delta V, तो minus P external into minus del V आ गया। डेल्टा वी तो हमारा नेगेटिव है, तो minus minus will become plus P external into delta V अपने आप बन जाएगा ये, और वर्क आ जाएगा आपका पॉजिटिव, यानी वर्क ऑन सिस्टम हमारा पॉजिटिव होता है। अब यदि यहाँ पर वर्क बाय सिस्टम रहे, जिसको हम डब्ल्यू बाई से दिखाएंगे, और ये आपका नेगेटिव आ जाएगा because यहाँ पर V two is greater than V one. तो इस तरह से वर्क बाय सिस्टम हमारा नेगेटिव होगा और वर्क ऑन सिस्टम पॉजिटिव होगा। वर्क ऑन सिस्टम है क्या यहाँ पर? तो वर्क ऑन सिस्टम हमारा कंप्रेशन वर्क है।
इसको कंप्रेशन वर्क कह सकते हैं। हमने गैस को यहाँ पर कंप्रेस किया था। वर्क बाय सिस्टम क्या है? एक्सपेंशन वर्क है। गैस यहाँ पर एक्सपेंड करेगा और फिर से इनिशियल कंडीशन में पहुँच जाएगा, पूरा पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करने की कोशिश करेगा। तो ये हमारा हो गया वर्क का। अब हम लोग आएँगे Internal Energy पर। Internal Energy देखने जा रहे हैं, Internal Energy क्या चीज़ है। हम लोग देख रहे हैं Internal Energy, इसको हम यू से दिखाते हैं, एनसीईआरटी में यू से रिप्रेजेंट किया गया है। Internal Energy है क्या चीज़? जैसा कि नेम ही सजेस्ट कर रहे हैं, Internal Energy किसी भी सिस्टम के अंदर की एनर्जी आप कह सकते हो समझने के लिए। लेकिन किसी भी सिस्टम में, जैसे हमारी बॉडी एक सिस्टम है, इसमें बहुत सारे तरह के पार्टिकल्स हैं। हर एक पार्टिकल की एनर्जी, जैसे मोलिकुलर एनर्जी, एटॉमिक एनर्जी, हमारे अंदर जो भी पोटेंशियल एनर्जी है वो, मॉलिक्यूल्स की जो काइनेटिक एनर्जी है वो, सारे एनर्जीज का सम जो है वो Internal Energy कहलाएगा। और क्लियरली हर एक पर्सन का Internal Energy डिफरेंट होता है, क्योंकि उसका साइज और मास जो है डिफरेंट है। यानी ये हमारा एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी में आता है Internal Energy. Internal Energy extensive property है, ध्यान रखना है। साथ में ये हमारा स्टेट फंक्शन है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है एंड स्टेट फंक्शन है। ये ओनली डिपेंड करेगा इनिशियल एंड फाइनल स्टेट पर। फाइनल इसकी वैल्यू कितनी हो गई और इनिशियल वैल्यू क्या है। तो पहले तो जरा हम इसको डिफाइन करें। Internal Energy को डिफाइन कर सकते हैं heat content of system at constant volume. ये डेफिनेशन कहाँ से आया आगे हम सीखेंगे। Heat content of system at constant volume, heat content of system at constant volume. Heat को हम इस चैप्टर में क्यू से दिखा रहे हैं, स्मॉल क्यू से, नीचे हम वी लिख देंगे बिकॉज वॉल्यूम इज कांस्टेंट। तो हमारा ये हो गया Internal Energy की डेफिनेशन। क्या हम Internal Energy को कैलकुलेट कर सकते हैं पूरा पूरा? तो नहीं, इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू निकालना पॉसिबल नहीं है, इसलिए इसको हम सीधे सीधे एब्सोल्यूट वैल्यू लेकर नहीं मेजर करते हैं। इसके चेंज को मेजर करना आसान है। बहुत अच्छा सा मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। यदि मुझे आपका डेट ऑफ बर्थ मालूम नहीं है, फिर भी ये बता सकता हूँ कि आप अभी कितने बड़े हो।
कैसे बता सकता हूँ? तो मैं यहाँ पर कह सकता हूँ इसी टाइम इसी आवर में कल आप जितने बड़े से बड़े थे उससे आप एक दिन बड़े हैं। बिल्कुल उसी तरह से Internal Energy को हम यहाँ पर देखेंगे। हमें उसकी इनिशियल वैल्यू तो मालूम नहीं है, इनिशियली उसकी वैल्यू क्या है, फाइनली उसकी वैल्यू क्या होगी, ये हमें पता चल सकता है या नहीं तो वो भी पता नहीं चलेगा फाइनली क्या वैल्यू आएगी, क्योंकि इनिशियल मालूम नहीं है। लेकिन उसके चेंज को हम बता सकते हैं कितने का चेंज हुआ है। मैंने जो आपका डेट ऑफ बर्थ बताया मालूम नहीं था, फिर भी हमने एज बताया, हमने क्या बताया, चेंज, आप कल से एक दिन बड़े हो। तो उसी तरह से हम यहाँ पर चेंज फाइंड कर सकते हैं। यदि हम U2 निकालना चाहते हैं फाइनल Internal Energy, तो whatever would be the U1, जो कुछ भी हो U1, उसमें यदि हम हीट सप्लाई करते हैं सिस्टम में और उस हीट का यूज़ करके जितना वर्क करेगा हमारा सिस्टम, उसी से हमारा फाइनल U आएगा, U2 आएगा। अब यहाँ पर यदि हम U2 minus U1 find करते हैं तो Q plus W आ जाता है। U2 minus U1 को हम डेल्टा U से दिखाएंगे, ये हमारा Q plus W आ रहा है और यही यहाँ पर फॉर्मूला बन जाता है। यानी delta U internal energy change is the sum of Q and W। अब यहाँ पर वैल्यू डिपेंड करेगा Q और W का क्या साइन है। हमने W का साइन तो पढ़ लिया था कि वर्क ऑन सिस्टम रहता है तो पॉजिटिव और वर्क बाय सिस्टम रहता है तो नेगेटिव। सिमिलरली Q का यदि हीट एब्जॉर्ब हो रहा है तो पॉजिटिव हो जाएगा और यदि हीट रिलीज हो रहा है तो यह नेगेटिव होता है। तो हमें इसका साइन ध्यान रखना है। जनरली यदि हम हीट देंगे सिस्टम को तो वर्क डन बाय सिस्टम होता है, तो जनरली वर्क हमारा वहाँ पर नेगेटिव हो जाएगा, हीट पॉजिटिव होगा। यदि हम हीट निकालेंगे सिस्टम से, रिलीज करेगा तो वर्क ऑन सिस्टम होगा, तो वर्क वहाँ पॉजिटिव हो जाएगा। तो ऐसा केस आ सकता है। अब यहाँ पर हमने डे you देखा, अब यू को हम डिफरेंट कंडीशंस में कैसे लेंगे उसको हम आगे देख रहे हैं। हम लोग Internal Energy चेंज को ले रहे हैं डिफरेंट कंडीशंस में, कहाँ पर कैसे कैसे Internal Energy आएगा। तो Internal Energy चेंज यानी delta U for different processes. यदि हम टी को कांस्टेंट रखें यानी आइसोथर्मल प्रोसेस लें, आइसोथर्मल प्रोसेस में टी कांस्टेंट था, यानी T two equal to T one था, तो डेल्टा टी हमारा क्या हो जाएगा, जीरो। यदि आपका टी चेंज नहीं हो रहा है, टेम्परेचर हमारा कांस्टेंट है, तो हमेशा डेल्टा यू हमारा जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पर एनर्जी में कोई चेंजिंग नहीं आएगी। एनर्जी का चेंज टेम्परेचर से रिलेटेड होता है। तो आइसोथर्मल कंडीशन में डेल्टा यू हमारा जीरो होगा, ये हमें ध्यान में रखना है। अब आइसोथर्मल कंडीशन के बाद सेकेंड कंडीशन, हाँ इसी को हम फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics भी कह सकते हैं। फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics में क्या है, यदि आपका एनर्जी चेंज नहीं हो, एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहता है किसी भी सब्सटेंस का, तो फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics हो गया। एक्चुअली ये कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी भी है। किसी भी सिस्टम की एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहती है, उसका फॉर्म चेंज हो सकता है। यदि हम हीट देंगे तो वर्क कर सकता है, लेकिन दोनों इक्वल हो जाएगा क्योंकि टेम्परेचर यहाँ कांस्टेंट है। तो जब आपका एनर्जी कंजर्व रहे तो फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics, यानी यही हमारा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का लॉ भी है। इसको हम फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics कह सकते हैं। क्या हमारा delta U equal to zero. अब हम सेकेंड केस ले रहे हैं, आइसोबारिक प्रोसेस। यदि आपका प्रेशर कांस्टेंट है तो आइसोबारिक हो गया, तो प्रेशर हमारा कांस्टेंट है। यहाँ पर प्रेशर यदि कांस्टेंट होगा तो W हमारा क्या हो जाएगा, minus P external into delta V, यानी W कुछ ना कुछ होगा, यानी हमारा डेल्टा U जो है इजीली Q plus W के इक्वल हो जाएगा, यानी ये हमारा नेट वैल्यू आएगा। यहाँ पर जो भी वैल्यू होगी वो कंडीशनली जितना वर्क किया, जितना हीट चेंज हुआ है उस पर डिपेंड करेगा। थर्ड हमारा आता है आइसोकोरिक। आइसोकोरिक प्रोसेस में वॉल्यूम कांस्टेंट था, इसका मतलब V2 equal to V one, यानी डेल्टा वी हमारा जीरो हो रहा है। डेल्टा वी यदि जीरो होगा तो डेल्टा यू हमारा Q plus W में ओनली Q के इक्वल हो जाएगा, बिकॉज ये Q plus zero हो रहा है, ओनली Q आ गया।
और यही क्यू हमारा क्या है, वी को हम यहाँ पर कांस्टेंट दिखाने के लिए क्यू भी ले रहे हैं। और मैंने आपको बताया था, मैं बताऊंगा कि Internal Energy चेंज का ये डेफिनेशन क्यों है। This is heat content of system at constant volume. तो heat content of system at constant volume आए तो उसको हम कहेंगे डेल्टा यू। अब हम डेल्टा यू ले रहे हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। नेक्स्ट प्रोसेस हमारा था एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक प्रोसेस में हमारा क्या होता है, हीट एनर्जी का चेंज नहीं होता है, यानी हीट हमारा यहाँ पर एक तरह से जीरो है, डेल्टा क्यू जीरो है because there is no exchange between heat energy. Q two equal to Q one है हमारा। तो यहाँ पर यदि हम डब्ल्यू फाइंड कर, सॉरी, यदि हम डेल्टा यू फाइंड करेंगे क्यू प्लस डब्ल्यू में delta U equal to only W हो जाएगा। और ये only in case of adiabatic process होता है, इसलिए ये वर्क हमारा एडियाबैटिक वर्क हो जाएगा। तो एडियाबैटिक प्रोसेस में डेल्टा यू हमारा एडियाबैटिक वर्क के इक्वल हो जाता है। इस बात को हमें ध्यान रखना है। अगला हमारा प्रोसेस है रिवर्सिबल प्रोसेस। कंप्रेशन तो हमारा रिवर्सिबल नहीं हो सकता है, लेकिन हम यहाँ पर एक्सपेंशन को लेंगे। यदि गैस एक्सपेंशन करना चाहता है तो यदि हमने प्रेशर को टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा हुआ है, सॉरी टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा हुआ है, तो हम यहाँ पर रिवर्सिबल प्रोसेस होगा एक्सपेंशन का। तो टेम्परेचर यदि कांस्टेंट रहे, क्योंकि यदि सिलेंडर के अंदर हमारा गैस है और इसमें अपने हमने, हमने क्या किया है, एक प्रेशर लगाया हुआ पिस्टन से और गैस को हमने कंप्रेस कर दिया है। अभी हमारा यहाँ पर टोटल लेंथ इसकी एल है, लेकिन हमारा गैस जो है एल टू तक ही है, पूरा पूरा एल वन तक नहीं है। तो हमें यहाँ पर गैस को एक्सपेंशन करवाना है। एक्सपेंशन करने के लिए क्या करना होगा, टेम्परेचर को इंक्रीज करवाना होगा। यदि हम टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं, जरा उसमें देख रहे हैं फिर रिवर्सिबल प्रोसेस में हमारा वर्क क्या होने वाला है। यदि टेम्परेचर कांस्टेंट रखेंगे तो गैस एक्सपेंशन नहीं कर पाएगा, लेकिन गैस एक्चुअली धीरे धीरे एक्सपेंशन करता रहता है। एक बहुत बड़े टाइम में देखें चेंज में तो गैस एक्सपेंशन करते करते हो सकता है पूरे यहाँ तक पहुँच जाए, ये माना जाता है। तो फिर इसको तो अपने आप एक्सपेंशन करना होगा। एक्सपेंशन यानी जो हमने इस पर प्रेशर एक्सटर्नल लगाया हुआ है अभी इंटरनल प्रेशर जो गैस का है जिसके बल पर इसको एक्सपेंशन करना है वो एक्सटर्नल प्रेशर के इक्वल है। फिर भी इसको एक्सपेंशन करना है तो ये एक्सपेंशन क्या होगा, बहुत ही धीरे धीरे स्लोली होता रहेगा, very slow process and very very slow process यानी infinitesimally slow slow process is reversible process, यानी यहाँ पर रिवर्सिबल एक्सपेंशन होगा आइसोथर्मल कंडीशन में। तो आइसोथर्मल कंडीशन में यदि रिवर्सिबल प्रोसेस हो तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इंटीग्रेटेड वर्क निकालेंगे और ये वर्क बहुत ही बड़ा वर्क होगा, सबसे मैक्सिमम वर्क इसी को कहा जाता है। तो रिवर्सिबल प्रोसेस में मैक्सिमम वर्क फाइंड किया जाता है। तो रिवर्सिबल प्रोसेस में मैक्सिमम वर्क होता है। तो ये फाइंड कैसे किया जाएगा, हमारे पास W का फॉर्मूला है माइनस पी, यहाँ इंटरनल लेना पड़ेगा इंटू डी पी, क्योंकि बहुत ही स्लोली चेंज हो रहा है हमारा, और यहाँ पर हमें डी डब्ल्यू लगाना पड़ेगा क्योंकि वर्क जो है बहुत ही स्मॉल वर्क हो रहा है, इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल वर्क होता रहेगा लगातार। फिर टोटल वर्क हमारा आएगा वर्क मैक्सिमम, तो D V equal to P internal into D P, और पी इंटरनल किसके इक्वल है, पी एक्सटर्नल के, इसलिए हम यहाँ एक्सटर्नल प्लेस कर सकते हैं और डी पी ले सकते हैं। अब यदि हम इसको इंटीग्रेट करें तो D W minus P external into D P. अब हमारे पास एक्सटर्नल प्रेशर होगी कितनी ये तो मालूम नहीं है, तो इसको हम आइडियल गैस इक्वेशन से लेंगे। From ideal gas equation pressure equal to N upon V R T आ जाएगा। अब यदि हम इसको यहां पर प्लेस कर दें तो हमारा डब्ल्यू क्या आ जाएगा, N by V R T, sorry sorry यहां डी वी आना चाहिए, इंटू डी वी। अब इस वी को हम इंटीग्रेट इंटीग्रेशन के अंदर ले लें, डी वी बाई we कर देते हैं। डब्ल्यू इक्वल टू क्या आ जाएगा, minus N R T D V by V. इस तरह से इसको हम आगे कैलकुलेट कैलकुलेट करने जा रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि W equal to minus N R T integration integrated D V by V आया। अब इसको हम एल एन में चेंज कर सकते हैं। डब्ल्यू इक्वल टू हमारा आ गया minus N R T L N V two by V one.
अब W equal to क्या आ जाएगा, माइनस एन आर टी। यदि हम इसको लॉग में चेंज करते हैं into two point three zero three multiply करना पड़ता है, अभी लॉग टेन बेस पर आ जाता है V two by V one. इस two point three zero three को स्टार्टिंग में लगा दें तो minus two point three zero three N R T log V two by V one आ जाता है। इस तरह से हमारा वर्क मैक्सिमम यानी reversible work, isothermal reversible expansion actually हमारा कैलकुलेट हो जाता है। अब हम यहाँ पर यदि वॉल्यूम की जगह प्रेशर चेंज हो और वॉल्यूम को हम कांस्टेंट कर दें तो यहाँ पर बॉयल्स लॉ के हिसाब से देखा जाए तो प्रेशर आपका वॉल्यूम का इन्वर्स होता है, तो log P one by P two आ जाएगा। तो प्रेशर के केस में minus two point three zero three N R T log P one by P two बन जाएगा। अब मान लीजिए एन आर टी हमें मालूम नहीं है लेकिन प्रेशर वॉल्यूम मालूम है, तो प्रेशर वॉल्यूम हम यहाँ पर प्लेस कर सकते हैं। फॉर्मूले को अपने हिसाब से चेंज करना है हमें, हमें फॉर्मूले का गुलाम नहीं बनना है। पीवी कर दिया हमने, log P one by P two या V two by V one भी ले सकते हैं यहाँ पर यदि वॉल्यूम चेंज हो तो। इस तरह से हम वर्क का फॉर्मूला कैलकुलेट कर सकते हैं। इस तरह से हम वर्क हमने फाइंड किया है रिवर्सिबल प्रोसेस में, और रिवर्सिबल प्रोसेस में जनरली हमारा एक्सपेंशन वर्क आता है, ये हमने देख लिया था। और इस तरह से यदि हम हीट देंगे तो वर्क करके गैस उसको नलीफाई कर सकता है। अब हम आगे लेते हैं अगला प्रोसेस, इरिवर्सिबल प्रोसेस। इरिवर्सिबल प्रोसेस में हमारा W minus P external into delta V ही रहेगा और डेल्टा यू हमारा Q plus W रहेगा, इसमें कोई भी चेंज नहीं होना है। सेवेंथ में हमारा था साइक्लिक प्रोसेस। साइक्लिक प्रोसेस में नंबर ऑफ चेंजेस में जाएगा स्टेप में हमारा कौन, कोई भी प्रोसेस नंबर ऑफ स्टेप में जाएगा चेंजिंग, चेंजिंग में, लेकिन फिर से इनिशियल स्टेट पर आ जाता है। जैसे मैंने यहाँ पर क्या A to B, B to C, C to D, D to E और फिर ई टू ए हो गया। ये हो गया हमारा साइक्लिक प्रोसेस। तो साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन हमारा जीरो माना जाता है, तो यहाँ पर कोई वर्क डन नहीं होगा, ये हमें ध्यान में रखना है। तो इस तरह से हमारा डेल्टा यू यहाँ पर क्यू के इक्वल होगा, इस बात को ध्यान में रखना है। ओवरऑल यहाँ पर कोई वर्क नहीं हो रहा है।
अब हम लोग नेक्स्ट ले रहे हैं Enthalpy चेंज। अब ये Enthalpy क्या चीज़ है? ये भी एक तरह का एनर्जी का टर्म है, इसको एच से शो किया जाता है। Enthalpy किस तरह की एनर्जी है? हमने तो पीछे पढ़ा था कि Internal Energy, वो भी एनर्जी था और ये भी एनर्जी है। तो ये जो हमारा Enthalpy चेंज होता है ये होता है क्यू पी। क्यू पी का मतलब heat content of system at constant pressure. Constant pressure पर हीट लेने की क्या रिक्वायरमेंट है? तो जनरली लैब में जो भी हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, जनरली जो भी साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर में, तो क्या होगा, वहाँ पर प्रेशर हमारा कांस्टेंट रहता है। तो उस पर जो कुछ भी एनर्जी चेंज होगा उसको Internal Energy तो कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि वो तो कांस्टेंट वॉल्यूम का है। तो उसके लिए एक न्यू टर्म इंट्रोड्यूस किया गया Enthalpy. Enthalpy हमारा heat content of system at constant pressure है। और क्लियरली यहाँ पर यदि प्रेशर कांस्टेंट है तो कांस्टेंट प्रेशर वाला वर्क तो आना ही है, यानी वो एनर्जी तो आनी है। साथ में यहाँ तो वॉल्यूम चेंज हो सकता है और वॉल्यूम चेंज होने से क्या होगा, वर्क बढ़ता जाएगा। यानी जनरली हमारा एच जो है वो ग्रेटर देन यू होता है इन जनरल, नॉट ऑलवेज, ये हमें ध्यान में रखना है। तो एच यदि यू के ग्रेटर है तो क्लियरली यदि हम डेल्टा एच कैलकुलेट करेंगे तो वो भी हमारा डेल्टा यू से लार्जर होगा। अब डेल्टा यू से कितना लार्जर होगा, तो जितना हमने एक्स्ट्रा वर्क किया उस पर। इसलिए डेल्टा एच और यू को जब हम इक्वेट करना चाहेंगे, डेल्टा एच निकालना चाहेंगे यू से, तो डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू यानी पी डेल्टा वी हमें लेना पड़ेगा। अब डेल्टा एच हमारा कब डेल्टा यू से कम हो सकता है? यदि हमारा डब्ल्यू ऑन सिस्टम है तो ये तो पॉजिटिव रहेगा, तो डेल्टा एच हमारा ग्रेटर देन डेल्टा यू होगा। लेकिन यदि वर्क बाय सिस्टम है तो ये निगेटिव होता है, delta H less than delta U हो सकता है। बट यदि आपका वर्क हमारा जीरो हो जाए, प्रेशर यानी वॉल्यूम हमारा कांस्टेंट हो, तो हमारा delta H equal to delta U हो सकता है। अब यहाँ पर केस लेते हैं, यदि हमें पी डेल्टा वी मालूम नहीं है, क्योंकि जनरली यदि कोई रिएक्शन होता रहता है एक कंटेनर के अंदर, तो वहाँ पर वॉल्यूम तो हमें कांस्टेंट दिखता है, क्या वहाँ पर कुछ वर्क हो रहा है? तो वर्क वहाँ भी होता है। तो उस वर्क को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो उसके लिए हमें पी डेल्टा वी का formula delta N R T करके लेना है। और डेल्टा एन यहाँ पर है क्या? Number of change in moles of gases in a reaction. अब ये डेल्टा एन को फाइंड कैसे किया जाएगा? तो डेल्टा एन इक्वल टू हम लेंगे N P minus N R. N P हमारा क्या है? Number of moles of gas in product minus number of moles of gas in reactant. तो हम लोग अब यहाँ पर करने जा रहे हैं, अ, डेल्टा एन हम कैसे कैलकुलेट करेंगे किसी भी रिएक्शन में। तो मान लेते हैं हमारे पास यहाँ पर एक रिएक्शन है, सी एच फोर को यदि हमने ओ टू से रिएक्शन करवाया यानी कंबशन किया तो C O two plus H two O बनता है। एच टू ओ हमारा लिक्विड है और सी ओ टू गैस है। अब इसको पहले हम बैलेंस कर लें। सी तो हमारा वन है लेकिन एच यहाँ पर फोर है, यहाँ टू है, तो यहाँ हमने टू लगा दिया, जिससे हमारा ओ टू पर क्या हो जाएगा, two plus two four atom, तो यहाँ पर हो गया टू। ये भी हमारा गैस होता है और मीथेन भी हमारा गैस है। यदि हम यहाँ पर डेल्टा एन निकालें तो number of moles of gas यहाँ पर प्रोडक्ट में वन है, तो one minus two plus one three हो जाएगा रिएक्टेंट में। इस तरह से हमारा माइनस टू आ सकता है। तो हमारा जो डेल्टा एन है वो माइनस में भी आ सकता है, ये हमें ध्यान में रखना है, और प्लस में भी आ सकता है। यहाँ पर एक प्रोसेस ले लेते हैं। एच टू ओ हमारा सॉलिड है और ये मेल्ट हुआ है एच टू ओ लिक्विड में, तो यहाँ पर डेल्टा एन क्या होगा, जीरो माइनस जीरो जीरो ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर कोई भी गैस इन्वॉल्व नहीं है। जब हमारा गैस इन्वॉल्व हो तो ओनली गैस को ही लेना है, यहाँ पर लिक्विड और सॉलिड को नहीं लिया जाएगा। ये बातें हमें ध्यान में रखना है। तो डेल्टा एच हमने क्या देखा है, यदि इस केस में डेल्टा एच को निकाला जाए तो डेल्टा यू के इक्वल हो जाएगा, और यहाँ पर निकाला जाए डेल्टा एच तो लेस देन डेल्टा यू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ हमारा डेल्टा एन नेगेटिव है तो यू से कम हो जाएगा। इन बातों को हमें ध्यान में रखना है। Okay, thank you for watching.